Hi everyone, welcome back to my channel. So those who are new, my name is Rehana. So आज हम बात करने वाले हैं instagram टॉपिक की, लेकिन उससे पहले हम आपको कुछ पॉइंट्स बताना चाहते हैं। लाइक like, जैसे कि आप ये टॉपिक देख रहे हैं, इसमें हम आज आपको स्टेप बाय स्टेप एक Instagram account kaise banaye, कैसे क्रिएट करें, जो कि न्यू यूज़र है। सो, इसमें हम आगे सारी वीडियोस कवर करने वाले हैं, लाइक instagram से पोस्ट कैसे करें, instagram में रील कैसे अपलोड करें, स्टोरी, जितने भी बेसिक एंड एडवांस लेवल के सारे टॉपिक हम कवर करने वाले हैं। ये बेसिकली उन लोगों के लिए है जो instagram में न्यू है, न्यू यूज़र्स हर दिन बहुत सारे ऐड होते हैं। सो इसीलिए मैंने सोचा कि ये सीरीज़ ज़रूर बनाते हैं। तो अभी जो नए हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लें, क्योंकि आगे बहुत इंटरेस्टिंग वीडियोज़ आने वाली हैं। तो चलिए अभी आज की वीडियो की बात करते हैं। आज हम आपको बताने वाले हैं Instagram account कैसे क्रिएट करें स्टेप बाय स्टेप। तो आपको वीडियो स्किप नहीं करनी है, क्योंकि इसमें हम सारे स्टेप कवर करेंगे, कैसे अकाउंट बनाते हैं, उसके लिए क्या ज़रूरत पड़ती है, ये सारी चीज़ें हम कवर करेंगे। सो चलिए अभी देखते हैं। सो Instagram account create करने के लिए आपके पास दो चीज़ें होने चाहिए। फर्स्ट वन हमारा मोबाइल नंबर, आपके पास कोई नंबर होना चाहिए। सेकंड या तो फिर ईमेल आईडी, मतलब दोनों में से एक चीज़ आपके पास होनी चाहिए, उसके थ्रू हम Instagram account बनाते हैं। सो, अगर आपके पास फ़ोन नंबर से आप बनाना चाहते हैं तो वेल एंड गुड, अगर आप जीमेल से बनाना चाहते हैं तो आप एक जीमेल क्रिएट कर सकते हैं या फिर एग्जिस्टिंग जीमेल से बना सकते हैं। अब बात करते हैं सेकेंड पॉइंट की। सो, जो एंड्रॉयड यूज़र हैं या फिर जो आईओएस यूज़र हैं उनके लिए जो प्रोसेस है वो सेम है। सो, सबसे पहले हमें क्या करना है, एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है, instagram को डाउनलोड करना है। सो, सो जो एंड्रॉयड यूज़र हैं वो हमारे डाउनलोड करेंगे गूगल स्टोर से, एंड जो आईओएस यूज़र हैं वो डाउनलोड करेंगे ऐप स्टोर से। तो सबसे पहला स्टेप है हमें क्या करना है, हमें instagram एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। सो, जैसे ही हमारा instagram डाउनलोड हो जाएगा फिर हम क्या करेंगे, अपनी ऐप को ओपन करेंगे। सो, आपको कुछ ये लॉगिन पेज का ओपन होकर आएगा, लॉगिन पेज दिखेगा जिसमें आपको कुछ ऑप्शंस दिखेंगे, like login into existing account, create new account. That means कि लॉगिन अगर आपके पास ऑलरेडी कोई अकाउंट है तो आप इससे लॉगिन कर सकते हैं, अदरवाइज आपके पास अकाउंट नहीं है तो किस पे क्लिक करेंगे, क्रिएट न्यू अकाउंट। सो जैसे ही हम क्रिएट न्यू अकाउंट पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे वो यूज़र नेम मांगता है, तो आप कोई भी यूज़र नेम दे सकते हैं यहाँ पे टेस्ट जीरो वन। सो जैसे ही हम यहाँ पे यूज़र नेम देते हैं वो चेक करता है कि ये यूज़र नेम ऐसा तो नहीं एग्जिस्ट करता है। अगर वो एग्जिस्ट करता है तो आपको यहाँ पे रेड कलर का एरर मैसेज दे देगा, जैसे कि आपने देखा user name test zero one is not available. So यहाँ पे वो ऑप्शन भी दे देगा उससे रिलेटेड जो जो अवेलेबल हैं। सो इस तरह से आप यहाँ पे कोई भी सेलेक्ट कर सकते हैं। फिर हम क्या करेंगे, नेक्स्ट करेंगे।
अब हमें क्या करना है, यहाँ पे क्रिएट करना है पासवर्ड। अपना जो भी आप पासवर्ड रखना चाहें तो वो स्ट्रॉन्ग पासवर्ड आप रख सकते हैं। सो, जैसे ही मैंने करा तो यहाँ पे क्या आ रहा है, सेव, और आप नहीं सेव करना चाहते तो आप ये चूज़ कर सकते हैं। मैंने इसको कर दिया है सेव। सो जैसे ही सेव करेंगे कंप्लीट साइन अप, अब यहाँ पे क्या आ रहा है कंप्लीट साइन अप, तो हम जैसे ही इस पे करेंगे और यहाँ पे एक और ऑप्शन आ रहा है ऐड न्यू फ़ोन और ईमेल। सो यहाँ पे दो चीज़ें हैं, जैसे ही हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन आ जाएंगे, तो ये आपको करना है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि दो चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, एक फ़ोन नंबर एंड या तो फिर ईमेल। सो आप अगर आप फ़ोन नंबर से क्रिएट करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे पुट कर सकते हैं, अगर आप ईमेल से क्रिएट करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप ईमेल डाल सकते हैं। सो, जैसे ही मैंने यहाँ पे ईमेल डाला तो ये नेक्स्ट का बटन आ गया। सो, हम इस पे कर देंगे नेक्स्ट। सो, यहाँ पे हमने जैसे ही नेक्स्ट कर दिया तो अब ये क्या होगा, इंटर कंफर्मेशन कोड। सो अगर आपने फ़ोन से बनाया होगा तो आपके पास फ़ोन नंबर पे वेरिफिकेशन कोड जाएगा, अगर आपने जीमेल से बनाया होगा तो आपके जीमेल पे वो कोड आएगा। सो, जो भी कोड यहाँ पे आता है आपको यहाँ पे वो टाइप कर देना है। सो, हमारा कोड आ चुका है, अब हम इसमें कोड एंटर करेंगे फाइव। मैंने कोड एंटर कर दिया, यहाँ पे नेक्स्ट की बटन दिखा रहा है, हम करेंगे क्लिक नेक्स्ट पे। सो, जैसे ही मैंने नेक्स्ट पे क्लिक करा तो रजिस्टरिंग करके आ रहा है। सो, हमारा यहाँ पे स्टेप कंप्लीट हो गया। अब यहाँ पे क्या आ रहा है, find Facebook friends to follow, और यहाँ पे आ रहा है कनेक्ट टू Facebook और स्किप। मतलब अगर आपके पास Facebook पेज है, आप उन लोगों से कनेक्ट करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं, अदरवाइज स्किप कर सकते हैं। तो अभी के लिए हम यहाँ पे करेंगे स्किप। ये मैंने कर दिया स्किप। सो अब यहाँ पे आ रहा है ऐड फोटो, प्रोफाइल फोटो, तो अभी के लिए आप स्किप कर दो जिससे कि आपका एक पेज ओपन होकर आ जाए। सो जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे हमारा पेज ओपन होकर आ चुका है जिसमें अभी कुछ भी चीज़ें नहीं है। तो हम इस प्रोफाइल को आपको प्रॉपर बताएंगे बना के कि, कि स्टेप बाय स्टेप। सो आज के लिए मैंने अकाउंट क्रिएट किया है। सो जैसे ही हम ये जो बॉटम पे यहाँ पे प्रोफाइल बन के आ रही है उस पर हमने जैसे ही क्लिक किया तो यहाँ पे देखिए आपका टॉप पे यूज़र नेम बन के आ रहा है टेस्ट जीरो वन जो भी हमने क्रिएट करा था, और यहाँ पे पोस्ट, फॉलोअर्स, फॉलोइंग और यहाँ पे एडिट प्रोफाइल, और यहाँ पे कुछ भी नहीं क्योंकि यहाँ पे अभी कुछ भी कंटेंट नहीं है। सो इसके आगे हम कंटिन्यू करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। सो नेक्स्ट वीडियो में हम कवर करने वाले हैं personal, creator and business account. तीन अकाउंट टाइप होते हैं, इन तीनों में डिफरेंस क्या होता है और हमें कौन सा अकाउंट कब क्रिएट करना चाहिए। So stay tuned with us, हम नेक्स्ट वीडियो इसके बाद आने वाली है तो हमारे साथ जुड़े रहें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.